हेलो एवरिवन आज के स्विडियों हम सीखेंगे यूनिट मेजरमेंट यानि एक किलो गराम में कितना गराम होता है एक गराम में कितना मिली गराम होता है ये सारी चीज इस वीडियो में डिटेल से पढ़ेंगे तो इस वीडियो को पूरा देखना आपको अच्छे से समझ आ होता है दूसरा है एक गराम में कितना मिली घर मोत थे तो एक गराम में 130 यानी मघ होता है किंुटरी की कि लेह तो एक हजार क्यूल करेट कितना पांच हजार कैरेट इसके बाद है एक किलो में कितना पाउंड होता है तो एक किलो में होता है 2.20 पाउंड इसके बाद है एक गराम में कितना किलो होता है तो एक गराम में होता है 0.001 किलो यह एक गराम में होता है इसके बाद है एक गराम में कितना कैरेट होता है तो एक गराम में 5 इसके बाद सातवा है एक पॉंड में कितना गराम होता है तो एक पॉंड में 4.53.59 गराम होता है इसके बाद है एक पॉंड में कितना किलो होता है तो एक पॉंड में 0.4530 केजी यानि किलो गराम होता है इसको बाद नवा है एक पॉंड में कितना कैरेट होता है तो एक पॉंड में 2266.96 कैरेट होता है इसको बाद दसवा है एक किलो में कितना मीली गराम होता है एक किलो में दस लाख मीली गराम होता है एक किलो में दस लाख मीली गराम होता है